दोस्तों बहुत बहुत सवागत है आप सभी का ओसम ग्यान हिंदीनी चैनल में एक बार फिर से तो दोस्तों आज हो गया है 19 दिसंबर 2019 से दिन गुरुवार का बात कर लेते हैं आज की मुख समझा टुडे ब्रेकिंग म्यूस इंडिया न्यूस हैडलाइन अपडेट्स की कई सारी महत्पूर्ण और काम की खबरें ध्यान से पूरे वीडियो के साथ आखीर तक जरूर बने रहेगा जिया दोस्तों आपको दादे मोधी सरकार की बड़ी गोश्ना आई है और बड़ा एलान किया है इसके लावा दोस्तों अलग राज्यों से आई वी बेहाथ सिलग कर के लाई गई खबरें जो केवल केवल आपके काम की है एक एक करके हम आपको तमाम इन बड़ी खबरों के बारे में जानकारिया देंगे पर उससे पहले आप से निवे देने दोस्तों अगर आपको अजका मुख समझा है तो जल्दी से इसको एक लाइक कर दे और इसे ज्या पहली बड़ी खबर निगल कर आरी आपको बता दी कि सेना प्रमुख विपिन रावत का बड़ा बयान एलो सी पर किसी भी समय खराब हो सकती है जी हां हम बात करें सेना प्रमुख जनरल विपिन रावत ने बुदवार को बड़ा बयान दिया है विपिन रावत ने कहा है कि नेंतरल रेखा एलोसी पर सिती किसी भी समय खराब हो सकती है हमें हर कारवाई के लिए तयार रहना होगा बिपिर्दावत का ये बयान तब आया है जब अगस्तों महीने में जमुकश्मीर से अनुशिये 370 हटाए जाने के बाद से पाकिस्तान दौर लगतार सीजफायर किया जा चुका है और इससे पहले हाली में सेनब प्रमुख रावत ने पाकिस्तान को कडिच्चे तामनी देते हुए का था कि भारत दे खिलाब किसी भी तरह का दुस्ता ना करें अगले दो दीन बंद रहेंगे कक्षा बारा तक के सभी स्कूल जिहां दोस्तों हम बात कर उत्ता प्रदेश में बीते दिनों हुई बारिश और बर्फभारी के चलते पारा गिरता ही जा रहा है और ऐसे में ठंड ने लोगों का जीना मोहाल कर दिया है आपको बदाते बड़ती ठंड के चलते स्कूल जाने वाले बच्चों को परिशानियों का सामना करना पड़ र किलो में निंदन तापमान दस डिगरी सलस्यत के आसपास पहुंच गया है आपको बताते जिरादिकारी गाजय अजय शंकर पांड़ा ने जानकारी देते हुए कहा है कि आगामी दो दिनों तक शीत लहरी को द्रश्टिगत रखते हुए जनपत के नर्शरी से कक्षा बारा त के सबी स्कूल बंद रहेंगे ताकि स्कूली बच्चों को शीत लहरी से बचाय जा सके अगली खबर निकल कर आ रही आपको बताती कि फरहान अख्तर ने चापा भारत का गलत नक्षा आईपियस अफसर्ज ने मुंबई पुलिस और आयने से कहा देश द्रो के केस में भेज की है आईपियस अधिकारी संदीप मिंतल ने मुंबई पुलिस और नाइए को टैग कर ट्वीट करते वे कहा है कि आपने जो किया है वह आईपिसी की धारा 121 के तहट अपराद है और यह गयर इरादतन नहीं है उन्होंने अपने ट्वीट में आईपिसी की धारा 121 को समझ चुका हुँद और दोसों है अगली बड़ी खबर आरे जारकट से आपको बता दे कि जारकंड में बोली प्रयंका गांदी विजेपी सरकार प्रचार में सूपर हीरो लेकिन काम में सूपर जीरो जी हम बात कर हैं कॉंगरस की नह府ें चुनावी रैली को संबोधित की और रैली को संबोधित करते हुए प्रेंका गांधी ने कहा कि यहां की जल जमीन आधी के मालिक आप हैं और संगर्ष की यह सीख आपको महान योद्दा सिद्दू और कानू से मिली है और प्रेंका गांधी ने कहा कि आपके जल जंगल जमीन क के संगट में इंद्रा गांधी जी हमेशा आपके साथ रही है और इन पर आपका अधिकार बरकरार रखने के लिए काम किया और दोस्तों अगली खबर निकल कर आ रही है आपको बताते कि सल्मान खान ने चुकाय स्पॉर्ट बॉई की बकाया धनराशी शूटिंग के सेट पर किया एक और नेक काम जी हम बात कर रहे हैं बॉलिवुड सुपरस्टा सल्मान खान इंद्रों अपनी अपकमिंग फिल्म दबंग 3 के प्रमोशन में काफी बीजी चल रहे हैं और इसी बीच सल्मान ने कुछ ऐसा कर दिया है जिसे लेकर उनकी जमकर तारीफ की जा रही है आ किसी भी हैक्तिक शूटिंग की वज़े से वरकरों की पेमेंट में देरी हो जाती है जिनमें स्पॉर्ट बॉइस भी शामिल है ऐसे में जब सल्मान खान के कानों में जब ये गई तो उन्होंने इस मामले में तुरंत निड़ा और सभी को उनके पैसे समय पर मिल जाए के साथ बैट गए वैसे कहा सल्मान खान के लिए ऐसा कहा जाता है कि वह किसी को दुखी या परिशान नहीं देख सकते वह हमेशा अपने फिल्म सेट पर सभी को हसाने की कोशिश करते रहते और ये बेहद कम ही देखने को मिलता है जब कोई बड़ा सुपरस्टार इस तरह स फिर कारिकारी चेर्मेन बनाने का है अदेश जी हम बात कर रहे हैं तीन साल पहले बड़े ड्रामे के बाद साइरस मिस्री को हटा दिया गया था उन्हें आज बुदवार को नेशनल कंपनी लौ अपिलेट ट्रिबुनल से बड़ी रहत मिली है और इंसी एल्टी ने उन्हे आटा संस का एक्जेक्यूटी चेर्मेन के पदबर फिर से बहाल कर दिया है और दोसों में अंगली बड़ी ख़बर में आपको बता दे कि अंग्रेजी के लिए कॉंग्रेस सांसर शशी थरूर को साहित अकादमी का मिलेगा पुरुशकार जी हम बात कर रहे हैं साहित अकादमी पुरुशकार देने की बुद्वार को घोशना की गई है इसलामिया के शिक्षक संग ने बुद्वार को एक प्रेंस कॉंफरेंस कर नागरिकता संशोथित कानून और राश्य नागरिक रजिष्टर को संविधान विरोधी बताया है और आपको बता दे कि अंधिपूर विरोध प्रदर्शन सबका हक है लेकिन दिल्ली पुलिस ने जिसरा अन्विग की जात्रों को पीटा गया वे दुखत है और शिचकों ने अपनी PC में मान की कि पुलिस लाठी चार्ट में जाम्या की संपती को जो नुकसान हुआ है उसकी भरपाई की जाए पर दोस्तों लिखा में निकल कर आ रही है कि मोधी सरकार के पूरे मुख आर्थिक सलाकार का दावा के ICU में हैं इंडियन एकोनॉमी जी हम बात कर रहें मोधी सरकार में मुख आर्थिक सलाकार CEA रहे अर्विंद सुपरमर्यम ने देश की मौझूदा आर्थिववस्ता को लेकर गहरी चिंता व्यक्त की है उन्होंने कहा है कि फिलाल एकोनॉमी जिस्तर हालात में है उससे यह साफ है कि यह ICU में जा रही है उन्होंने एकोनॉमी को लेकर कहा कि भारत गहरी आर्थिक सुष्ती में हैं बैंकों और कंपनियों की टूइन बैलेंस स्टीट क्राइस के क पहली बार खुली श्री नगर की मुख जामिय मस्जिदा निन के बात, दोब मुख श्रिन के मुख जामिय मस्जिद पिर से सामुहिक के लिए खुली घहां और शहर की ये मुख मस्जित पिछले करीब चार महिने से बंद थी और जब से केंद सरकार ने वहां से आटिकल 370 खत्म किया था दरसल इलाके में भारी सुरक्षा बलो की तैनाती के चलते लोग यहां नमास पढ़ने नहीं आ रहे थे लेकिन हाला सुधरने के बाद सुरक्ष को है घेरा जी हम बात कर रहे हैं भारती जंता पाटी के दिग्गत जिनेता कैलाश विजयद वर्गी के काफिले को पशिमंगाल के 9 ग्राम इलाके में भीड द्वारा घेर लिया गया और जिसके बाद उन्होंने आरोप लगाए कि राज सरकार ने उनकी कोई मदद नहीं की ममताव इनर्जी के निर्देश पर हमें रोकने की कोशिश की जा रही है उन्होंने कहा कि पशिमंगाल की अराजक सरकार में किसी की जान सुरक्षित नहीं है और बता दे कि कैलाश विजयवर्गी एक कारिक्रम में भाग लेने मुर्शिदा बात जा रहे थे और दोस्तों मैं एकली खबर निकल करा रही है आपको बताते कि परकाश राज ने कहा किसी को भी अपनी आवास दबाने मत दो जी हम बात करें देश की राजिती घटनाओं पर बेवाकी से अपनी राय रखने वाले फेमस एक्टर परकाश राज या नागरिक्ता एक्ट को लेकर मोधी सरकार पर निशाना साधा है परकाश राज ने नागरिक्ता संशोदर कानून पर जामिय मिलिया इस्लामिय विश्विद्धाले और AAMU के चात्रों का समर्थन किया है उन्होंने बुद्वार को ट्विट कर कहा कि कि किसी को अपनी आवास मत दबाने दो उनका य राज नागरिक्स रजिस्टर के खिलाव राजनीदी पार्टियां लगतार केंद सरकार को घेरे हुए है आपको बताते हैं बुद्वार को मध्य प्रदेश की राजधानी बोपाल में कॉंग्रेस ने एक धरना प्रदशन का आयोजन किया जहां हजारों लोग ने अपनी उ नागरिक्सा कानून लागू होने के बाद से पूरे देश में बवाल मचा हुआ है और इसके साथ नर्सी का भी कड़ विरकड़ा विरोध हो रहा है और दोस्तों अगली ख़बर में आपको बता दे कि जामिया हिंसा में चात्री की आख की रोशनी गई बोला मैं लाइब्र कर चात्रों को पीट रही थी अब जामिया का एक ही स्ट्रीडेंट सामने आया है जिसने या रोब लगा है कि हंगामे और पुलिस की पिटाई के दरान उसकी एक आख की रोशनी चली गई है और चात्र का नाम मिनाजुद्दीन और जो की 26 वर्ष की हैं और LLM के फाइनल य रहे थे कि तभी 20 से 25 पुलिस कर्मी अंदर घुसे और चात्रों पर लाठियां बरसानी शुरू कर दी अगली खबर निकल कर आ रही कि ओडिशा के मुखमंत्री बोले हम NRC के समर्थन में नहीं हैं हमने कैप को वोट दिया है जी हम बात कर रहें नागरता संशोधन बिल को ओडिशा के बीजू जंता दल के अपना समर्थन दिया था लेकिन इस बिल को समर्थन देने के बाद ओडिशा के मुखमंत्री और बिजेटी के मुखिया नवीन पतनायक ने बड़ा बयान दिया है आपको बदा दे नवीन पतनायक ने कहा है कि उनकी पार्टी बीजू जंत सब्सक्राइब नागरिकों के लिए है अगर आपने अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से इसको लाइक कर दे क्योंकि आपका एक लाइक जैसा कि मैंने का हमारे लिए बहुत ही जादा महत्पूर्ण होता है और इसे अपने फ्रेंड्स के साथ जरू शियर करें अगर आप हमारे चैनलम को सब्सक्राइब कर लिए अगली चाठ्रों के सपोर्ट में आई ट्विंकल खरना आचीHS हां अब को बता थे कि दिली ड़ेल के च्छाथ विरोध करवाईं कंड़ी मीडिया में ऐसी खबर है कि दिली पुलिस ने विरोथ कर रहे है जामिया के चात्रों पर लाठिया भाजी और मार पीट की इन खबरों के बाद देश बर से लोग जामिया के चात्रों के समर्थन में आ रहे हैं बॉलीबुड अभी नेत्रे और अक्षा कुमार की पतनी ट्विंकल खना सहीत कई स्टास ने चात्रों को सपोर्ट किया है आपको बता दे कि चात्रों पर हुए हिंसा को लेकर दिली पुलिस वर ट्विंकल खना का गुस्ता फूटा है उन्होंने ट्विट कर इस बात की कड़ी निंदा किये सोशल मीडिया पर पोस्ट के जरीए चात्रों के सपोर्ट में ट्विंकल ने लिखा है कि हम लोग एक अंधेरी गुफा की ओर बढ़ते जा रहे हैं यहां चात्रों के आवास को दबाने के लिए हिंसा का प्रियोग किया जा रहा है ट्विंगल ने आगे लिखती हैं कि मैं अपने धर्म निर्पेक्ष लोगतांतरिक भारत में खड़ी हूँ यहां शांतिपूर तरीके से अपने विचार व्यक्त करना हमारा समयधानिक अधिकार है और दोस्तों में अगली बड़ी खबर आ रही है दिल्ली से आपको बता दे कि वकीलों पर महरबान सीम केजरीवाल पांच लाग का मेडिकल और दस लाग की जीवन बीमा का किया एलान जी हां दोस्तों हम बात कर रहे हैं दिल्ली के मुखमदरी अर्विंद के जीवाल ने वकीलों को लेकर बुदवार को बड़ा एलान किया है उन्होंने कहा कि जितने भी वकील हैं जो भी दिल्ली में वोट डालते हैं उन्हें हमारी सरकार पांच लाग रुपए तक का मेडिकल इंशुरेंस देगी और इसके अलावा सभी वकीलों का दस लाग रुपए तक का जीवन बीमा कराये जाएगा और वहीं सियम में राजधानी के सभी नयायालों में ई-लाइब्रेडी और शिशु ग्रेग खोलने की भी बात कही है और दोस्तों एक और बड़ी खबर में आपको बता देके अरविंत के जिवाल ने कहा है जिन्हें चुनाओं में हारने का है डर वहीं भड़ता रहे है हिंसा जी हां हम बात कर रहे है डिल्ली से संशुतित नागरता कानूं के खिलाफ डिल्ली में कई जगा हिंसक परदशन हुए है जामी इलाके में हिंसा को लेकर बिजेपी आम आदिपार्टी पर और सीम अर्विंत के जिवाल पर निशाना साथ रही है वहीं पार्टी पर लग रहे है आरोपो पर दिल्ली के सीम अर्विंत के जिवाल की प्रतिक्री आई है आपको बतादे अर्विंद केजिवाल ने कहा है कि हाल ही कि हिंसक घटनाओं में आमाधी पार्टी का नाम घसीरी ने की कोशिश की जा रही है अर्विंद केजिवाल बोले जिसे हार का डर वही दंगे करवा रहा है और आपको बता दे कि BJP के आरोपों पर अर्विंद केजिवाल ने पलटवार करते वे कहा आमाधी पार्टी ऐसा क्यों करेगी और हमें इससे कैसे फायदा मिलेगा आपको बता दे हम सभी को शांती बनाया रखना चाहिए उन्होंने पार्टी पर लग रहे आरोपों का जवा हम आपको बता दे कि अगर आप रेल से सफर करते हैं तो आपके लिए एक अच्छा खबर है कि क्यूंकि आपको रेलवे से 50% का डिसकाउंट मिल सकता है दरसल रेलवे ने एक भारत स्टेश्ट भारत प्रोग्राम में हिस्सा लेने युवाओं को फायदा पहुचाने के लि है और हमारे वीडियो को लाइक शेयर जरू कर दे अपने दोस्तों और रिलेटिव के साथ तो दोस्तों फिर मिलेंगे काम की खबरों सरकारी युजनों की एक और नई वीडियो के साथ तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों